नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज मैं आपको एक ऐसे बेहतरीन प्रोडक्ट के बारे में रिव्यू दे रहा हूं जो सच में काफ़ी बढ़िया प्रोडक्ट है हमारे दांत के दर्द के लिए। और दांत के दर्द के साथ साथ इसके और भी बहुत सारे फ़ायदे हैं जो आपको इस वीडियो में मैं बताऊंगा। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होने वाली है। वीडियो थोड़ी सी लंबी ज़रूर हो जाएगी, लेकिन इस वीडियो में इसके क्या-क्या फ़ायदे हैं, इसका उपयोग आपको कैसे करना चाहिए, उपयोग करने से पहले आपको क्या-क्या सावधानी रखनी है और इसके क्या-क्या नुकसान हो सकते हैं, ये सारी बातें आपको इस वीडियो में पता चल जाएंगी। तो ये वीडियो आप अंत तक देखेगा और अगर आप इस चैनल में नए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, जिससे आपको ऐसे ही महत्वपूर्ण भरी जानकारियाँ लगातार मिलती रहें। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करे इसके फ़ायदों के बारे में बात करते हैं। नंबर एक, दांत के दर्द के लिए। दोस्तों इसकी दो से तीन बूंदें रुई में भिगोकर दांत के कैविटी वाली जगह पर रख दें, यानी जहां पर आपका दांत दर्द कर रहा हो वहां पर रख दें। आपके दांत दर्द से आपको तुरंत आराम मिल जाएगा। और इसके साथ साथ ये मुंह की सफाई और मुंह के दुर्गंध को दूर करने में भी हमको तुरंत फ़ायदा देता है। दोस्तों एक कप गुनगुने पानी में तीन से चार बूंदे laung ka tel मिलाकर गरारा व कुल्ला करने से आप अपने मुंह को स्वस्थ और ठीक रख सकते हैं। नंबर दूसरा, कान के दर्द के लिए। दोस्तों कान में दर्द होने पर आप लौंग और तिल के तेल को बराबर मात्रा में मिलाकर एक से दो बूंदे कान में डालें, इससे कान के दर्द में आपको काफ़ी आराम मिलेगा। नंबर तीसरा, चोट या घाव के लिए। दोस्तों चोट या घाव होने पर लौंग के तेल में नारियल का तेल मिलाकर लगाने से चोट या घाव जल्दी सही हो जाते हैं। नंबर चौथा, मुहासों के लिए। दोस्तों लौंग के तेल में आप नारियल का तेल मिलाकर रुई की मदद से मुहासों पर लगाइए, इससे आपके मुहासे तो खत्म होंगे ही होंगे और साथ ही चेहरे के दाग धब्बे भी साफ होते हैं। नंबर पांचवा, मतली या उल्टी के लिए। दोस्तों लौंग के तेल की एक या दो बूंदों का सेवन करने से मतली या उल्टी से आराम मिलता है। नंबर छठा, बालों के लिए। दोस्तों लौंग के तेल में यूजेनॉल पाया जाता है जो बालों के विकास के लिए काफ़ी मददगार हो सकता है। बाल घने व मजबूत बनाने के लिए नारियल के तेल में laung ka tel मिलाकर मसाज करें और दो घंटे बाद बाल किसी अच्छे शैम्पू से आप धो लें। नंबर सातवां, दांत खाज खुजली के लिए। दोस्तों दांत खाज खुजली जैसे त्वचा के संक्रमण में लौंग के तेल में नारियल का तेल मिलाकर लगाने से ये जल्दी ठीक हो जाते हैं। नंबर आठवां, जोड़ों के दर्द के लिए।
दोस्तों, जोड़ों के दर्द में लौंग के तेल की कुछ बूंदों से मालिश करने से जोड़ों के दर्द में आराम मिलता है। इसकी आप सुबह और शाम मालिश कर सकते हैं। तो चलिए अब जानते हैं लौंग के तेल का उपयोग करने से पहले आपको क्या-क्या सावधानी रखनी है। नंबर एक, गर्भवती महिलाओं को लौंग का तेल उपयोग करने से पहले डॉक्टर की सलाह अवश्य लेनी है। नंबर दूसरा, छोटे बच्चों से इसे हमेशा दूर रखें। नंबर तीसरा, इस्तेमाल करने के बाद अगर कोई दुष्प्रभाव नजर आता है तो इसका प्रयोग बंद कर दें और तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें। नंबर चौथा, उपयोग करने से पहले इसकी सही मात्रा जानना बहुत ज़रूरी है। नंबर पांचवा, स्तनपान कराने वाली महिलाएं भी इसका उपयोग करने से पहले डॉक्टर की सलाह अवश्य लें। तो चलिए अब जानते हैं इसके क्या-क्या नुकसान हो सकते हैं। इसका अधिक मात्रा में उपयोग एलर्जी या टॉक्सिन प्रभाव पैदा कर सकता है। नंबर दूसरा, इस तेल के कारण रक्त में मौजूद शुगर में गिरावट आ सकती है, इसलिए मधुमेह रोगियों को इसका उपयोग सावधानीपूर्वक करना चाहिए। तो दोस्तों, ये थे लौंग के तेल की कुछ महत्वपूर्ण बातें। अगर आप चाहते हैं कि ऐसी ही महत्वपूर्ण भरी जानकारियाँ आपको लगातार मिलती रहे तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर करिए। अपना कीमती समय इस वीडियो को देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।